अपने लघु शोध कार्य में जो हम कंटेंट रखते हैं, जो विवरण विषय रखते हैं, उसमें सबसे पहले हमारा नंबर वन पॉइंट होता है प्रस्तावना। इसमें हम कोई चैप्टराइजेशन नहीं करते हैं, इसको हम खंडवार करते हैं, मतलब हेडिंग्स वाइज करते हैं, one two three four five six seven eight. अगर कोई सब हेडिंग आती है, कोई आपका उपखंड आता है, तो उसे हम जैसे मान लीजिए प्रस्तावना के अंदर आपके कई खंड और आ रहे हैं, तो आप उसे 1.1, 1.2, 1.3 दे सकते हैं। सबसे पहले हेडिंग हमारी जो होती है वो प्रस्तावना की होती है, जिसमें हम ये चर्चा करते हैं कि हमारी जो समस्या है, जो हमने हेडिंग टॉपिक लिया है, वो टॉपिक हमारी एक समस्या को प्रदर्शित कर रहा है और वो समस्या जो है वो आपकी क्या है, किस प्रकार की है, उसकी स्थिति क्या है और उस स्थिति से आप अपनी किस समस्या का समाधान करना चाहते हैं, आप इसकी चर्चा वहाँ पर करते हैं। जैसे मान लेते हैं कि हमने वुमेन एम्पावरमेंट को देखना है और वो भी हम पूरे भारत में वुमेन एम्पावरमेंट को देख रहे हैं। इसके लिए हमारा जो फर्स्ट स्टेंजा बनता है, जो हमारा पहला पैराग्राफ बनेगा, उसमें हम सबसे पहले बताएंगे कि भारत में जो महिलाओं की स्थिति है वो किस प्रकार की है और उस स्थिति से हमें क्या समस्याएं पैदा हो रही हैं, इसकी हम चर्चा करेंगे। फिर उसके बाद हम ये बताएंगे कि चूँकि वुमेन एम्पावरमेंट आपके लिए, आपके दायरे में, यानी कि जो आप शोध कार्य करने जा रहे हैं उसमें आप वुमेन एम्पावरमेंट को किस लेवल तक ले रहे हैं, तो उसको डिफाइन करना, उसको परिभाषित करना अनिवार्य होता है। उसकी परिभाषा आप अपने अनुरूप देंगे और अगर आप वही वुमेन एम्पावरमेंट को ले रहे हैं जो जनरल तरीके से लिया जाता है, जिसमें सोशल, पॉलिटिकल, इकोनॉमिकल हर तरीके से आप पावर की बात करते हैं, तो आप इसे प्रॉपरली जैसा कि डेफिनेशन दी गई है आप उसे बताएंगे। इसको डिफाइन करने के बाद अब आप भारत में उस पूरी बैकग्राउंड के स्टेटस को प्रदर्शित करेंगे जो अब तक की स्थिति महिलाओं की रही है, जिसमें आप ये बता सकते हैं कि महिलाएं की आपका कितनी है पूरे देश में पिछले कई वर्षों से, मतलब दस दस वर्षों का आंकड़ा चूँकि सेंसस का आता है, कितनी महिलाएं हैं, ग्रामीण क्षेत्र में कितनी महिलाएं हैं, बच्चों में महिला जो फीमेल्स की संख्या है वो कितनी है, उनकी लिटरेसी रेट कितनी है। इस तरीके से आप कुछ डाटा को प्रदर्शित करेंगे और जो पर्टिकुलर समस्या आप ले रहे हैं उस समस्या के आंकड़ों को प्रदर्शित करेंगे। और फिर उसके बाद आप ये दिखाएंगे कि अगर उससे संबंधित कोई भी बात आप बताना और चाहते हैं कि उससे संबंधित गवर्नमेंट ने क्या नियम बनाए हैं, क्या गवर्नमेंट की पॉलिसीज़ चल रही हैं, आप उसकी भी चर्चा करेंगे। अगर ये यहाँ पर समस्या के रूप में दिखाई पड़ रही हैं तो उसकी जुड़ी क्या क्या एक जनरल समस्याएँ हैं, एक सामान्य स्तर पर जो समस्याएँ हैं, आप उसकी चर्चा भी यहाँ पर कर सकते हैं। फिर इसके बाद आप सेकंड पॉइंट आता है जिसमें आप ये बताते हैं कि रिव्यू ऑफ लिटरेचर यानी कि पूर्व शोधों का मूल्यांकन को आप प्रदर्शित करते हैं जो आप पहले कर चुके थे या जो पहले आपने देखा था। अब उसे यहाँ क्रमबद्ध तरीके से लिखेंगे। ये क्रम आपका समय के अनुसार होता है। कोशिश ये करनी चाहिए कि हम इसमें अपने लेटेस्ट शोध पेपरों को प्रदर्शित करें जो कार्य अभी किए गए हैं। बहुत पुराने कार्यों से हमें कोई फ़र्क नहीं पड़ता है, लेकिन खास तौर से अभी जो पिछले आठ दस साल में कार्य किए गए हैं उसको लेकर के आप चर्चा कीजिए। आप UG के स्टूडेंट हैं तो पाँच शोध पत्र दे सकते हैं, PG के स्टूडेंट हैं तो दस शोध पत्रों को प्रदर्शित कर सकते हैं। शोध पत्र के बारे में मूल्यांकन करने का जो एक सही तरीका है वो ये है कि आप पूरा पेपर पढ़िए और उसके बाद उसकी एक जिस्ट बनाइए कि उस व्यक्ति ने जिसका भी ये शोध पत्र है उसने अपने पत्र में क्या समस्या उठाई, किस प्रकार से कार्य किया, क्या उद्देश्यों को लेकर कार्य किया और क्या निष्कर्ष निकाले, उसकी चर्चा आप इसमें बताते हो। इस सबको बताने के बाद आप ये बताते हो कि इन दस पत्रों में या इन पाँच पत्रों में इस तरह की कुल समस्याओं, मतलब इस समस्या पर इस तरह की चर्चा की गई है, इस विषय को इस तरीके से देखा गया, इस दृष्टिकोण से देखा गया है और इस प्रकार के निष्कर्षों की चर्चा इसमें की गई है। एक स्टेंजा आप इस तरह का बना करके तब आप बताते हो कि मैं इसमें अपनी समस्या को किस तरह से हैंडल करूंगा या किस प्रकार से कार्य करूंगा या मैं उसमें क्या दिखाना चाहता हूँ। फिर उसके बाद थर्ड पॉइंट आता है आपके उद्देश्य का। ये उद्देश्य जो होता है प्रॉपरली आपके विषय से संबंधित होता है। विषय से मतलब कि जो टॉपिक आपने लिया है अपने लघु शोध कार्य के लिए, आप उसको यहाँ पर बताते हो कि आप किस उद्देश्य पर इस पर कार्य करने जा रहे हो। इसे हम कहते हैं ऑब्जेक्टिव ऑफ द स्टडी. आप UG और PG के स्टूडेंट्स हैं तो मिनिमम आप तीन उद्देश्यों को ले सकते हैं। पहला उद्देश्य आपका स्थिति को प्रदर्शित करेगा, दूसरा उसके विश्लेषण या किसी संबंध को जो आप देखना चाहते हो उसे प्रदर्शित करेगा, और तीसरा आपकी समस्या पर प्रकाश डालेगा और सुझाव को प्रदर्शित करेगा। इससे संबंधित, इस उद्देश्यों को पूर्ण करने से संबंधित आप एक कम से कम परिकल्पना बनाएँगे जिसकी आप जांच करेंगे। यह परिकल्पना आपके दो रूप में बनती है। एक आपकी नल हाइपोथेसिस यानी शून्य परिकल्पना होती है और दूसरी इसी के अल्टरनेटिव यानी वैकल्पिक परिकल्पना होती है। शून्य परिकल्पना ही मेन होती है जिसको कि हम जांचते हैं, परखते हैं। अगर वो अस्वीकृत हो जाती है तो हम किसे स्वीकार करेंगे, इसलिए हम एक अल्टरनेटिव बना कर रखते हैं। जैसे मान लेते हैं कि हमने शून्य परिकल्पना बनाई कि भारत में जो आपका महिलाओं से संबंधित सशक्तिकरण है वह पूर्ण रूप से नहीं हो रहा है या नहीं हुआ है, तो आप इसके अल्टरनेटिव बनाओगे कि हुआ है, यानी भारत में महिला सशक्तिकरण हुआ है।
ये हमारी वैकल्पिक शून्य परिकल्पना और वैकल्पिक बनती है। शून्य परिकल्पना मैक्सिमम केस में हम नेगेटिव बनाते हैं, हम ये दिखाते हैं कि ये चीज़ नहीं हुई है, लेकिन अगर ये हुई है, अगर ये नहीं हुई को अस्वीकार अस्वीकृत कर दिया जाए या अस्वीकार कर दिया जाए तो इसका तात्पर्य है कि हम ये मानकर चल रहे हैं कि हुई है, वो कार्य हुआ है। तो इसलिए हम वैकल्पिक परिकल्पना बनाते हैं। इसके बाद हम शोध प्रविधि यानी कि रिसर्च मेथोडोलॉजी को प्रदर्शित करते हैं, जिसमें हम सबसे पहला ये बताते हैं कि हमारा शोध विधि क्या होगी, हमारे आंकड़ों की प्रकृति क्या होगी, हम अपने आंकड़ों को किन स्रोतों से एकत्रित करेंगे। उसके बाद हम ये प्रदर्शित करते हैं कि वो अगर प्राथमिक स्रोत पर आधारित हैं तो हमारा शेड्यूल कैसे बनेगा, यानी प्रसूची कैसे बनेगी। अगर वो द्वैतिक आंकड़ों पर एकत्रित हैं तो वो द्वैतिक आंकड़ों के लिए हमने कौन-कौन सी रिपोर्ट्स, कौन-कौन सी गवर्नमेंट की साइट्स को लिया है जहां से उसको एकत्रित किया है। इसके साथ ही हम इसमें सांख्यिकी टूल औजारों का भी बताते हैं कि हम किस विधि से कौन सा, चाहे हम अनुपात विधि लगा रहे हैं या हम उसमें समृद्धि दर निकाल रहे हैं, हम क्या चीज़ ज्ञात करेंगे कि मतलब ज्ञात करेंगे, उसकी भी चर्चा हम यहाँ पहले से कर देते हैं और उसको भी एक्सप्लेन यहाँ पर करते हैं। फिर उसके बाद आता है आपका नेक्स्ट पॉइंट, विश्लेषण का पॉइंट, जिसमें आप नए आंकड़ों को लेकर के, मतलब दो, एक तरह से आप कह लीजिए पिछले दस वर्षों के आंकड़ों को लेकर के आप वास्तविक स्थिति को प्रदर्शित करते हो कि इस समय इस समस्या से संबंधित पिछले दस वर्षों में क्या स्थिति रही है और उस स्थिति को आप किस प्रकार से विश्लेषित करना चाहते हो, अर्थात अनुपात विधि का प्रयोग करके आप अपनी बात को कहना चाहते हो, उसमें समृद्धि दर को अपनी देख करके अपनी बात को कहना चाहते हो, जीडीपी के रेशियो के रूप में लेकर के आप बात कहना चाहते हो, दो आपके पास चर अगर हैं तो दो चरों के बीच में संबंध को आप देख करके कोई बात कहना चाहते हो, क्या आप उसमें इलास्टिसिटी को निकालना चाहते हो, यानी कि लोचता को देख करके बात करना चाहते हो, जो आप उसमें निकालना चाहते हो आप उसका विश्लेषण करके उसको बताते हो कि हमने ये जो चीज़ें निकाली गई हैं उससे क्या क्या मतलब क्या अर्थ निकल कर आ रहा है, उसका इंटरप्रिटेशन भी आप करते हैं। और फिर उसके बाद आप आते हैं निष्कर्ष यानी उपसंहार पर, जिसमें आप ये बताते हो सबसे पहला स्टैंजा में कि आपकी नल हाइपोथेसिस इस विश्लेषण के आधार पर, जिसमें कि आपने जांच भी करी है, उसके आधार पर क्या वो स्वीकृत हुई है या अस्वीकृत हुई है। और फिर उसके बाद समस्याओं पर प्रकाश डालते हुए एक दो स्टैंजा या चार स्टैंजा, जो भी आप जितना भी आप मैटर देना चाहो वो देते हुए फिर आप सुझावों को प्रस्तुत करते हो। इसके बाद आप संदर्भ सूची देते हो। संदर्भ सूची में आप किताबों की लिस्ट, उन रिसर्च पेपरों की लिस्ट या जो आपने रिपोर्ट्स जहाँ से कलेक्ट किया डाटा उसकी लिस्ट, उन सब के डिटेल्स आप देते हो, जो मिनिमम UG PG लेवल पे 10 से 15 हो सकती हैं।
अगर बहुत ज़्यादा नहीं कर पा रहे हो तो पाँच से दस के बीच में भी आप रख सकते हो। ये आपका पूरा कंटेंट होता है जिस पर आप अपने लघु शोध को आप प्रदर्शित करते हो या लघु शोध का कार्य आप करते हो। धन्यवाद।